पल की अपडेट हम आप लोगों के साथ साझा कर रहे हैं। किसके सिर पर जीत का ताज सजने वाला है, स्थितियां थोड़ी स्पष्ट होने लगी हैं, धीरे धीरे रिजल्ट्स जो हैं वो सामने आने लगे हैं। रुझानों के अकॉर्डिंग कह लीजिए या फिर वैसे कह लीजिए, लेकिन रुझानों को देखते हुए जश्न मनाने शुरू कर दिए गए हैं। लेकिन आधिकारिक ऐलान होना अभी बाकी है। लेकिन कई जगहों पर जीत दर्ज की गई है, जैसे उत्तराखंड में 5 सीटों पर bjp अपनी जीत की ओर बढ़ी हुई है और हमीरपुर से अनुराग ठाकुर भी जीत चुके हैं, उनके जीत का जश्न भी मनाया गया। इसी तरह से आपको बताते चले, जीत के जश्न मनने भी शुरू हो गए हैं, लेकिन आधिकारिक ऐलान अभी होना बाकी है, जिनका इंतजार सभी को है। ये हमने आपको पल पल की अपडेट दी है, हर वक्त हमने आपको अपने से जोड़े रखा और एक सटीक रिजल्ट आप लोगों तक पहुंचाया। एक बार मैं रुझानों की तरफ नजर करना चाहूंगी, जहां पर बिहार में 40 सीटों पर से 40 पर जो रुझान आए हैं, इसमें एनडीए 31 पर है, यानी कि एनडीए ही यहां पर बढ़त की ओर बनी हुई है लगातार। और तमिलनाडु में 39 सीटों पर जो 39 रुझान आए हैं, इसमें एनडीए 1 पर और अन्य 38 पर बना हुआ है। ये बड़ा अपडेट आप लोगों के सामने है। और मध्य प्रदेश में 29 सीटों पर जो रुझान थे, 29 के 29 एनडीए के हक में यहां पर नजर आ रहे हैं और एनडीए प्रत्याशी जीतन राम मांझी ने जीत दर्ज कर दी है, लेकिन आधिकारिक ऐलान बाकी है। 10,02,263 सीटों से उन्होंने जीत दर्ज की है, लेकिन आधिकारिक ऐलान होना इसमें अभी बाकी है। अमेठी में विनम्रता चलेगी, अहंकार नहीं चलेगा, ये किशोर लाल शर्मा का कहना है। इसी पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता सिद्धार्थनगर से परितोष मिश्रा हमारे साथ जुड़ गए हैं फोन लाइन पर। परितोष जी, मैं आपसे जानना चाहूंगी 2024 लोकसभा चुनाव को लेकर कौन सी सीट से कौन से प्रत्याशी मैदान में है?
जी, बताना चाहेंगे कि ये 60 लोकसभा डुमरियागंज है जो इकलौती सीट है, यहाँ से भाजपा के प्रत्याशी जगदम्बिका पाल चुनाव मैदान में है और सपा से भीष्म शंकर और कुशल तिवारी इस समय मैदान में है।
जी
लेकिन लड़ाई भाजपा और सपा के बीच में ही देखी जा रही है। अभी तक जो रुझान आए हैं 23 मतलब काउंटिंग 23 रुझान के 23 की, तो उसमें bjp 31,000 वोट से आगे चल रही है सपा से, जबकि बसपा और थर्ड पोजीशन पे आपको देखा जाए तो थर्ड पोजीशन पे है आजाद समाज पार्टी से जो जिले के अपने ही प्रत्याशी हैं अमर सिंह चौधरी, जो पूर्व में शोहरतगढ़ विधानसभा से विधायक भी रह चुके हैं अपना दल से।
जी जी
और बसपा इस समय जो है एकदम निचले पायदान पे है और अन्य निर्दलीय जो लड़ रहे हैं वो भी एकदम निचले पायदान पे, लेकिन जगदम्बिका पाल लगातार बढ़त बनाए हुए हैं। अभी तक जो रुझान है जहाँ 36 स्थलों की मतलब घटना होनी है, 23 का रुझान आ रहा है, जिसमें bjp ही अभी आगे चल रही है और आगे अभी रुझान बढ़ाना है, जैसे ही अपडेट बाकी अपडेट आपको करते रह दिया जाएगा।
जी जी परितोष जी, यहाँ पर bjp अपनी जीत दर्ज करती हुई नजर आ रही है, लेकिन जो सपा आप कह रहे हैं वहां पर है, क्या कारण है कि सपा यहाँ पर पिछड़ती हुई नजर आ रही है, इसको किस तरह से देखते हैं आप?
इससे सपा के जो प्रत्याशी नए थे रहने वाले हैं ये, और ये नया चाहिए था तो इसीलिए
जी
बनाया जाए जो है काफी विवाद हुआ था इसमें, बसपा के प्रत्याशियों की बात की है, उनके साथ विवाद हुआ था, मारपीट की घटनाएं उनके साथ, लेकिन एक बार congress और दो बार इस फिर गया, लेकिन लोग की शैली और उनकी लोकप्रियता को देख उनको कर रहे हैं, जबकि सब बढ़त हुआ है, लेकिन यह है कि सेकंड पोजीशन पर वर्तमान में दिखाई दे रही है।
जी परितोष जी, जिस तरह से 2019 में लोकसभा चुनाव हुआ था और इस बार लोकसभा चुनाव ये 2024 में जो हुआ है, जो इसको आप इसमें माहौल किस तरह का दिखाई दे रहा है 2019 का अगर जो हम देखें और 2024 से जोड़ के इसको देखें?
जी, और विकास सबसे सर्वोपरि जनता के लिए विकास। जगदम्बिका पाल जिले के विकास की कई जो है योजना।
जी, तो जिस तरह से आपने बताया कि यहाँ पर bjp जीत दर्ज करती हुई नजर आ रही है, तो वहाँ पर जश्न को लेकर क्या कुछ तैयारियां की गई है?
जी
आपने जिस तरह से बताया कि bjp यहाँ पर जीत दर्ज करती हुई नजर आ रही है, तो जश्न को लेकर क्या कुछ वहाँ पर माहौल है, क्या कुछ तैयारियां की गई हैं?
अभी कुछ नहीं है, अभी तो जाना बाकी है, अभी कई मतलब
जी, क्या किसी क्षेत्र में वोटिंग के दौरान कोई अनियमितता देखी गई हो?
नहीं, ऐसी कोई घटना नहीं घटी। यहाँ चुनाव बहुत ही शांत।
जी, और प्रशासन की तरफ से इंतजाम की बात की जाए तो क्या कुछ इंतजाम यहाँ पर प्रशासन ने किए है?
प्रत्याशी की तरफ से मतलब ऐसे कोई इंतजाम, खास इंतजाम तो नहीं दिखाई दिए हैं, लेकिन जो है प्रशासन का पूरा कड़ा मतलब व्यवस्था, प्रत्याशियों के किसी मतलब ऐसे व्यक्ति को अंदर आने की अनुमति नहीं थी जिससे कि मतलब घटना को अंजाम दिया जा सके।
जी, इस तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया परितोष जी।
तो ये जानकारी हमने आप लोगों के साथ साझा की है किस तरह से bjp वहां पर जीत दर्ज करती हुई सिद्धार्थनगर में नजर आ रही है और सपा थोड़ी पिछड़ती हुई वहां पर नजर आ रही है, लेकिन फाइनल नतीजे अभी आने बाकी हैं, उनका इंतजार करना होगा। समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी राम भुआल निषाद यहां पर जीत में आगे जाते हुए नजर आ रहे हैं। जीतन राम मांझी ने अपनी जीत दर्ज कर दिया, आधिकारिक ऐलान यहाँ पर किया गया है। आपको बताते चले, एनडीए प्रत्याशी जीतन राम मांझी 10,02,263 वोट से जीते हैं। ये बड़ा अपडेट आप लोगों के सामने है।